नमस्कार, मैं हूं rahularya. आज की स्पेशल रिपोर्ट के अंदर चर्चा करेंगे इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की। इनेलो का कभी हरियाणा के अंदर जलवा होता था और इनेलो का अच्छा खासा वोट बैंक हरियाणा के अंदर होता था। 2019 के आते आते इनेलो टूट का शिकार हुई, दो हिस्से बने, एक पार्ट जो है वो जेजेपी कहलाया, दूसरा पार्ट इंडियन नेशनल लोकदल कहलाया। जो पार्टी कभी गांव देहात की मानी जाती थी, जिसका मजबूत कैडर हरियाणा के अंदर होता था और इनेलो के वर्कर के बारे में या कैडर के बारे में कहा जाता था, विरोधी भी उसकी ये बात मानते थे कि इनेलो का जो वर्कर है या जो इनेलो का जो कार्यकर्ता है वो बहुत स्ट्रांग है, कैडर बहुत स्ट्रांग है। मगर उस स्ट्रांग पार्टी को, उस मजबूत पार्टी को 2019 के अंदर बड़ा झटका लगा, टूट हुई और 2019 के चुनाव के अंदर जो इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी कभी सरकारें बनाती थी या बहुत अच्छा प्रदर्शन हरियाणा के अंदर करती थी, वो सिमट कर एक सीट पर आ गई। एक विधायक खुद अभय सिंह चौटाला विधायक ऐलनाबाद से बन पाए, उसके अलावा कोई भी सीट इनेलो नहीं जीत पाई और इनेलो की स्थिति जो है वो उस स्थिति से गुजरना पड़ा इनेलो को कि 90 के 90 उनको कैंडिडेट तक नहीं मिल पाए 2019 के अंदर। मगर 2024 के आते आते तक इनेलो ने सरवाइव करने की लड़ाई जारी रखी, अपना संघर्ष जारी रखा और आज 2024 के अंदर इनेलो की चर्चा इस विधानसभा चुनाव में अच्छी खासी हो रही है। आखिर इनेलो की रीच कितनी है, इस चुनाव के अंदर कितनी सीटें इनेलो जीत सकती है, कितनी सीटों पर इनेलो मैटर कर रही है, कितनी सीटों पर इनेलो चुनाव को प्रभावित करने की स्थिति में है, उसी की चर्चा करेंगे। सबसे पहले बात शुरू कर लेते हैं ऐलनाबाद की। ऐलनाबाद के अंदर खुद अभय सिंह चौटाला वहां से कई दफा विधायक बन चुके हैं। पिछली बार भी 2019 से लेकर 2024 तक, हालांकि बाई इलेक्शन भी हुआ बीच में, उसके बाद अभय सिंह चौटाला फिर चुने गए और जो उनके सामने कांग्रेस के कैंडिडेट हैं वो कांग्रेस के कैंडिडेट वहां पर भरत सिंह बेनीवाल हैं। हालांकि भरत सिंह बेनीवाल का वोट बैंक भी वहां पर एक फिक्स वोट बैंक उनका माना जाता है, मगर वो इतना वोट नहीं है कि वो अभय सिंह चौटाला को चुनाव हरा सके। और अब की बार अभय सिंह चौटाला की वहां से ऐलनाबाद से कुछ और मजबूत स्थिति है, तो ऐलनाबाद की सीट पर अभय सिंह चौटाला का मजबूत दावा है उस सीट को लेकर, और वो सीट कहीं ना कहीं, अ, एक, एक किस्म से मानी जा सकती है कि वो सीट कंफर्म कहीं ना कहीं वो इनेलो के खाते में जाती हुई नजर आ रही है। हालांकि नतीजे 8 तारीख को आएंगे, मगर आकलन ये है कि वहां पर अभय सिंह चौटाला बहुत मजबूत स्थिति के अंदर है। उसके बाद जो अगली सीट की बात की जाए वो है रानिया सीट। रानिया के अंदर अब की बार मुकाबला बेहद खास है, क्योंकि खुद चौधरी रणजीत सिंह चौटाला इंडिपेंडेंट, अ, भारतीय जनता पार्टी से बागी होकर इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ रहे हैं और उनके सामने जो चुनाव लड़ रहे हैं वो खुद उनके पोते और अभय सिंह चौटाला के बेटे अर्जुन चौटाला इनेलो के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं, ओम प्रकाश चौटाला के पोते हैं। वो चुनाव लड़ने से वहां पर समीकरण चेंज हो गए हैं और अगर वहां का आकलन किया जाए, वहां का जो विश्लेषण है वो किया जाए, तो वहां पर जो रणजीत सिंह चौटाला पर अर्जुन चौटाला हावी नजर आ रहे हैं और ये सीट भी इनेलो को जाती हुई नजर आ रही है। इसकी संभावनाएं बहुत ज्यादा हैं।
तो दो सीट इनेलो की आप मान सकते हैं कि लगभग लगभग कंफर्म ये सीटें मान सकते हैं। उसके अलावा तीसरी सीट है डबवाली की। डबवाली की सीट की मैं बाद में जिक्र करूंगा, पूरा डबवाली का जो खाका है वो बताऊंगा, पूरा डबवाली का जो उन्नीस सौ बावन से लेकर और दो हज़ार चौबीस तक का जो रिकॉर्ड है, जो श्रृंखला है राजनीति की, विधायकों की, उसका जिक्र करूंगा। मगर इनेलो की, मगर जो डबवाली की बात है, डबवाली के अंदर भी मजबूत स्थिति के अंदर इनेलो है और इनेलो वहां से भी चुनाव जीतने की स्थिति के अंदर है। इसके अलावा जो चौथी सीट है जिसपे इनेलो की संभावनाएं 50 से लेकर 60 प्रतिशत संभावनाएं चुनाव जीतने की है, वो सीट है यमुनानगर विधानसभा क्षेत्र। यमुनानगर विधानसभा क्षेत्र से जो इनेलो के प्रत्याशी हैं वो दिलबाग सिंह हैं, उनके सामने जो कांग्रेस के प्रत्याशी हैं वो रमन त्यागी हैं और वो जो जो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं वो घनश्याम दास अरोड़ा वहां से विधायक रहे हैं 2019 से लेकर 2024 तक, वो वहां से उनके सामने चुनावी ताल ठोक रहे। यमुनानगर के अंदर जो मुकाबला माना जा रहा है वो इनेलो के प्रत्याशी दिलबाग सिंह और जो घनश्याम दास अरोड़ा जो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं उनके बीच में माना जा रहा है और कहीं ना कहीं वहां पर संभावनाएं ज्यादा हैं इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के उम्मीदवार दिलबाग सिंह के चुनाव जीतने की। मगर उस सीट को हम जिस तरीके से दावा या जिस तरीके से समीकरण जो सिरसा की तीन सीटें हैं उन पे माने जा रहे हैं, उस तरीके का दावा यमुनानगर की सीट पे नहीं माना जा रहा या समीकरण इतने प्रबल संभावना नहीं है कि वो चुनाव चुनाव से पहले ये माना जा सके कि वहां से इंडियन नेशनल लोकदल चुनाव जीतेगी। मगर 60 प्रतिशत संभावनाएं चुनाव जीतने की जरूर है वहां पर इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के प्रत्याशी की। इसके अलावा जो कुछ सीट, जो तीन सीट और हैं जिन पे हालांकि चुनाव जीतने की बात नहीं कही जा सकती, चुनाव जीतने का दावा नहीं किया जा सकता, मगर तीन सीटें ऐसी हैं जहां पर इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के जो प्रत्याशी हैं वो चर्चा का विषय बने हुए हैं और चुनाव को प्रभावित करने की स्थिति के अंदर वहां पर माने जा सकते हैं। वहां से एक सीट है नरवाना। नरवाना के अंदर जो विद्या रानी है वो इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की टिकट पर चुनाव लड़ रही हैं। हालांकि कांग्रेस के अंदर थी, कांग्रेस के अंदर टिकट मांग रही थी, मगर कांग्रेस से टिकट नहीं मिली तो कांग्रेस से बागी होकर इनेलो की टिकट पर चुनाव लड़ रही हैं और अच्छी खासी टक्कर दे रही हैं। हालांकि आज के दिन ये नहीं कहा जा सकता कि वो चुनाव जीत सकती हैं, मगर 8 तारीख को नतीजे क्या होते हैं, हालांकि वो चुनाव को प्रभावित जरूर कर सकती हैं। 8 तारीख के नतीजों का इंतजार करना चाहिए, मगर अच्छी खासी चर्चा बटोर रही हैं इनेलो की प्रत्याशी विद्या रानी। इसके अलावा जो अगली सीट है वो नूंह की सीट है। नूंह के अंदर जो भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हैं वो उम्मीदवार है संजय सिंह, सरकार के अंदर मंत्री रहे हैं, और उसके अलावा जो कांग्रेस के उम्मीदवार हैं वो आफ्ताब अहमद हैं, वहां से 19 से लेकर 24 तक विधायक रहे। जो इनेलो के कैंडिडेट या प्रत्याशी या उम्मीदवार हैं वहां से वो है ताहिर हुसैन, जाकिर हुसैन के बेटे हैं।
हालांकि भाजपा से टिकट मांग रहे थे, भाजपा से टिकट उनको नहीं मिली, भाजपा से बागी हो गए और अब इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं और अच्छी खासी चर्चा वो भी बटोर रहे हैं नूंह के अंदर। हालांकि उनका अच्छा खासा जनाधार है, हालांकि उनका अच्छा खासा वहां पे प्रभाव है, मगर चुनाव वो जीत रहे हैं ऐसा नहीं कहा जा सकता, मगर संभावनाएं जरूर हैं। अच्छी खासी चर्चा वहां पर इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की और उनके प्रत्याशी ताहिर हुसैन की नूंह के अंदर मानी जा सकती है। हालांकि नतीजे 8 तारीख को पता लगेंगे कि किसके फेवर में जा रहे हैं, किसके हक में जा रहे हैं, मगर अच्छी खासी चर्चा वहां पर मानी जा सकती है। चुनाव को प्रभावित करने की स्थिति के अंदर जरूर वहां पर ताहिर हुसैन इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के प्रत्याशी जरूर माने जा सकते हैं। इसके अलावा जो अगली सीट है वो अगली सीट है फरीदाबाद की। फरीदाबाद एनआईटी पर नीरज शर्मा कांग्रेस के विधायक 2019 से 24 तक रहे, वो कांग्रेस की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। और इसके अलावा जो इनेलो की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं वो नगेंद्र भडाना चुनाव लड़ रहे हैं, पूर्व विधायक रहे हैं और वो भारतीय जनता पार्टी से टिकट मांग रहे थे। भारतीय जनता पार्टी को, भारतीय जनता पार्टी की ओर से उनको टिकट नहीं मिली, वो बागी हो गए और इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की टिकट पर वो चुनाव लड़ रहे हैं। वो भी अच्छी खासी चर्चा बटोर रहे हैं, वो भी अच्छा खासा वहां पर अपना असर दिखा रहे हैं, वो भी चुनाव को प्रभावित करने की स्थिति के अंदर वहां पर माने जा सकते हैं। तो ये जो दो तीन सीटें मैंने बताई, नरवाना की सीट, उसके अलावा नूंह की सीट और फरीदाबाद एनआईटी की सीट, यहां पर जो इनेलो के प्रत्याशी हैं वो अच्छी खासी चर्चा बटोर रहे हैं। उसके अलावा जो एक सीट यमुनानगर की है वहां पर 60% संभावनाएं मानी जा सकती हैं कि वहां पर जो इनेलो का प्रत्याशी है वो चुनाव जीत जाए। और इसके अलावा जो तीन सीटें जो ऐलनाबाद की, रानिया की और डबवाली की, जो सिरसा लोकसभा क्षेत्र की सीटें हैं, उसके अंदर माना जा सकता है कि लगभग लगभग जीत तय मानी जा रही है तीन सीटों पे इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की। अब बात कर लेते हैं डबवाली की। डबवाली की बात करना इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि डबवाली हॉट सीट है और डबवाली पर जो महाभारत है, मैंने महाभारत इसलिए कहा क्योंकि परिवार के सदस्यों के बीच में जंग है। हालांकि रानिया के अंदर भी परिवार के सदस्यों के बीच में लड़ाई है, मगर वहां पर दो सदस्यों के बीच में लड़ाई है, रंजीत चौटाला और अर्जुन चौटाला। मगर जो डबवाली है वहां पर परिवार के तीन सदस्यों के बीच में जंग है। एक जो इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं वो है आदित्य चौटाला। अच्छा खासा रसूख रखते हैं, अपना अच्छा खासा प्रभाव रखते हैं, बड़े नेता माने जा सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के अंदर शामिल हुए हैं, अपना एक विशेष जनाधार वहां पर रखते हैं, अच्छी खासी लोकप्रियता उनकी वहां पर है। उसके अलावा जो जेजेपी की टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं वो वहां पर दिग्विजय चौटाला चुनाव लड़ रहे हैं। उसके अलावा कांग्रेस की टिकट पर अमित सिहाग चुनाव लड़ रहे हैं। 2019 से लेकर 2024 तक कांग्रेस की टिकट पर वो विधायक रहे हैं और वहां पर तीनों ही जो सदस्य हैं वो देवीलाल परिवार के माने जा सकते हैं। और वहां पर जो महाभारत है, जो चुनावी महाभारत कह सकते हैं, वो बड़ा दिलचस्प है।
और उस सीट को हरियाणा की हॉट सीटों के अंदर गिना जाता है, क्योंकि परिवार के सदस्य, देवीलाल परिवार के सदस्य एक दूसरे के आमने सामने हैं। इसलिए मैं डबवाली का विशेष तौर से जिक्र कर रहा हूं। डबवाली की अगर बात की जाए तो मैं उन्नीस सौ बावन से लेकर और 2024 तक क्या वहां पर रहा, कौन विधायक बना और कितनी बार किस किस को कितनी सीटें आई, उसका जिक्र कर लेते हैं। उन्नीस सौ बावन के अंदर यहां पर यह विधानसभा क्षेत्र बना और यहां पर करनैल सिंह अकाली दल के विधायक बने। और यहां पर एक दिलचस्प तथ्य और है कि इसी चुनाव के अंदर उन्नीस सौ बावन के चुनाव के अंदर यहां पर जो गोपाल कांडा हलोपा पार्टी के प्रमुख हैं और सिरसा विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं, इनके फादर मुरलीधर मुरलीधर गोपाल कांडा के जो फादर हैं वो यहां पर जनसंघ के टिकट पर उन्नीस सौ बावन में चुनाव लड़ रहे थे। हालांकि पांचवें नंबर पर वो आए थे। ये इंटरेस्टिंग फैक्ट आप मान सकते हैं। इसके अलावा उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर डबवाली विधानसभा क्षेत्र नहीं रहा। उस उन्नीस सौ बासठ के अंदर फिर इसको विधानसभा क्षेत्र बनाया गया। यहां से केसर राम कांग्रेस के विधायक बने और इसी वक्त उन्नीस सौ बासठ के अंदर इस विधानसभा क्षेत्र को आरक्षित कर दिया गया एससी कास्ट के लिए, शेड्यूल जो शेड्यूल कास्ट के लिए इस सीट को आरक्षित कर दिया गया। उसके अलावा उसके बाद उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर केसर राम फिर कांग्रेस के विधायक दोबारा रिपीट हुए। उन्नीस सौ अड़सठ में तेजा सिंह यहां से निर्दलीय बने। उन्नीस सौ बहत्तर में यहां से गोवर्धन दास कांग्रेस के विधायक चुने गए। उसके बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में यहां से मनीराम ने गोवर्धन दास जो, जो गोवर्धन दास चौहान थे उनको चुनाव हरा दिया। जनता पार्टी की टिकट पर मनीराम जो है वो विधायक बने यहां से। उसके अलावा उन्नीस सौ बयासी के अंदर गोवर्धन दास ने मनीराम को फिर चुनाव हरा दिया। उन्नीस सौ सतासी में मनीराम, मनीराम ने फिर अपनी हार का बदला लिया और गोवर्धन दास चौहान को चुनाव हरा दिया। उन्नीस सौ इक्यानवे में गोवर्धन दास चौहान की बेटी संतोष सारवान यहां से चुनाव लड़ी और वो चुनाव जीत गई। इसके अलावा उन्नीस सौ छियानवे के अंदर मनीराम फिर चुनाव जीत गए, समता पार्टी से उन्होंने चुनाव जीता। उसके बाद दो हज़ार के अंदर यहां से दो हज़ार के अंदर यहां पर सीताराम जो है, डॉक्टर सीताराम, वो विधायक बने और दो हज़ार पांच के अंदर भी सीताराम इनेलो की टिकट पर फिर विधायक बने और दो हज़ार नौ के अंदर ये जो आरक्षित सीट थी वो के अंदर यहां पर कांग्रेस के अमित सिहाग चुनाव जीत गए। और अब दो हज़ार चौबीस के अंदर आठ तारीख को पता लगेगा कौन चुनाव जीत रहा है। तो कुल मिलाकर यहां पे जो छह दफा हैं, छह बार यहां पर कांग्रेस के विधायक जीते, सात बार यहां पर इनेलो हो या जनता पार्टी हो या समता पार्टी हो या फिर चौधरी देवीलाल का लोकदल हो, यानी कि चौधरी देवीलाल के जो कैंडिडेट हैं, ओम प्रकाश चौटाला के कैंडिडेट हैं, वो यहां से सात दफा जीते, चाहे वो लोकदल की टिकट पर लड़े हों, इंडियन नेशनल लोकदल की टिकट पर लड़े हों या फिर समता पार्टी या जनता पार्टी की टिकट पर लड़े हों, सात दफा चौधरी देवीलाल या ओम प्रकाश चौटाला समर्पित समर्थित यहां से उम्मीदवार चुनाव जीत पाए। इसके अलावा एक बार अकाली दल के जो प्रत्याशी हैं वो चुनाव जीते और एक बार यहां से निर्दलीय प्रत्याशी चुनाव जीत पाए।
इसके अलावा 2019 के चुनाव के अंदर जो अमित सिहाग है उनके सामने आदित्य चौटाला भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे थे, मगर यहाँ पर समीकरण ऐसे बने, हालात ऐसे बने कि जो आदित्य चौटाला है वो चुनाव हार गए। उसके उसके पीछे जो कारण थे मैं उनके विश्लेषण पर नहीं जाऊंगा क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा। बात कर लेते हैं 2024। कुल सारे समीकरणों को जोड़ के देखा जाए, कुल सारे समीकरणों का विश्लेषण करके देखा जाए तो वहां पर माना जा रहा है कि जो मुकाबला है वो अमित सिहाग के बीच में और आदित्य चौटाला के बीच में है। और आदित्य चौटाला को जब इनेलो का साथ मिल गया या इनेलो का इनेलो को आदित्य चौटाला का साथ मिल गया तो दो होने के बजाय एक और एक ग्यारह हो गए। और अब स्थिति ये है कि एक और एक ग्यारह होने के बाद, एक और एक ग्यारह होने का ये असर है कहीं ना कहीं जो इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी है उसका मजबूत वहां पे दावा माना जा रहा है। जो आदित्य चौटाला है उनकी जीत का दावा वहां पर मजबूत है बजाय अमित सिहाग के। और वहां पर जो कांग्रेस के उम्मीदवार हैं अमित सिहाग, उनको जो पिछली दफा विधायक बने थे आदित्य चौटाला को हराकर, उनको वहां से मुश्किल खड़ी हो सकती है। और आदित्य चौटाला इस चुनाव के अंदर 2019 की हार का बदला लेते हुए नजर आ सकते हैं। तो ये था डबवाली और इनेलो को लेकर विश्लेषण। इन तमाम, इस तमाम विश्लेषण पर आपका क्या कहना है? आपकी अगर आपके पास कोई सजेशन है, आपका कोई सुझाव है तो मुझ तक जरूर भेजें। और आपके पास ग्राउंड से रिलेटेड या जमीनी हकीकत से संबंधित आपके पास भी कोई सूचना है तो मुझ तक जरूर पहुंचाएं कमेंट बॉक्स के माध्यम से। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आप तक सच और प्रमाणिक खबरें पहुंचती रहें। आज के लिए बस इतना ही, फिर हाजिर होंगे किसी बड़ी पॉलिटिकल अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।